कॉमर्स की इस क्लास में आपका welcome है। हमारा टॉपिक फाइनेंशियल मार्केट्स चल रहा था, ये उसी का कंटिन्यूएशन है। लास्ट वीडियोस में आपने समझा कि फाइनेंशियल मार्केट क्या होता है। फाइनेंशियल मार्केट्स को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। First one is money market, जिसको हम ज़र बाज़ार कहते हैं, और सेकंड वन है सरमाया बाज़ार, जिसको हम Capital Market कहते हैं। मनी मार्केट क्या होता है उसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो पोस्ट कर दी गई थी और मैं समझता हूं कि आप उस चीज़ को समझने की कोशिश करे होंगे। तो चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ, जिसका नाम है Capital Market. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फाइनेंशियल मार्केट्स में सारा खेल पैसे का होता है कि किस तरीके से पैसे को सर्कुलेट किया जाता है या फिर किस तरीके से पैसे को जमा किया जाता है। मनी मार्केट का जो बाज़ार था वो शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए था, यानी वहाँ पर एक साल से कम शॉर्ट टर्म मालिया वसूल किया जाता था। Capital Market में मिडिल टर्म फंड्स और लॉन्ग टर्म फंड्स के ज़राए से मालिया इकट्ठा किया जाएगा। मिडिल टर्म का मतलब दरमियानी मुद्दती और लॉन्ग टर्म का मतलब तवील मुद्दती। Capital Market में ऐसे सिक्योरिटीज़ इशू किए जाएंगे जिनका पीरियड एक साल से ज़्यादा होगा, एक साल से ज़्यादा होगा। तो ये बात आपको याद रखने की है कि Capital Market में एक साल से ज़ायद सिक्योरिटीज़ को इशू किया जाएगा, यानी जिस सिक्योरिटीज़ का मैच्योरिटी पीरियड एक साल से ज़ायद होगा, मतलब दो साल भी हो सकता है, तीन साल भी हो सकता है या फिर चार साल भी हो सकता है। कंडीशन क्या है कि एक साल से ज़ायद का मैच्योरिटी पीरियड होना चाहिए। Capital Market, सरमाया बाज़ार, मिडिल टर्म और लॉन्ग टर्म फाइनेंस में सिक्योरिटीज़ को इशू करेगा। समझ में आ रहा है? इसका मतलब जिनका पीरियड एक साल से ज़्यादा का होगा, period of maturity. Capital Market long term finance फराहम करेगा, यानी एक तवील मुद्दती मालिया कारोबार को फराहम करेगा जिसका पीरियड एक साल से ज़ायद का होना चाहिए। ये एक कंडीशन है। इसका मतलब ये नहीं कि एक ही साल का हो, एक साल से ज़ायद का मतलब दो साल, चार साल, छः साल, आठ साल, दस साल या पंद्रह साल या बीस साल, लॉन्ग टर्म होना चाहिए, तवील मुद्दत होना चाहिए।
Capital Market में लेस लिक्विडिटी रहती है, यानी अवेलेबिलिटी ऑफ कैश कम रहता है। ऐसा क्यों होता है? जाहिर सी बात है कि पैसा एक साल से ज़्यादा में वापस आएगा, यानी एक साल तक आपका पैसा नहीं आएगा, तो ऑटोमेटिकली लिक्विडिटी कम ही रहेगी। Capital Market थोड़ा रिस्की है, यानी इसमें जोखिम होता है। क्यों रिस्की है? क्योंकि कंपनीज यहाँ पर आकर फंस जाती हैं। कंपनीज यहाँ पर बहुत ही सिक्योर्ड होती हैं, इसका मतलब उन्हें पेमेंट यहाँ पर करना ही पड़ेगा। इंटरेस्ट और प्रिंसिपल का भी उनको पेमेंट करना पड़ेगा। ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा रिस्की होती है। Capital Market में इन्वेस्टर्स को रिटर्न बहुत ज़्यादा आता है। और देखो, एक चीज़ याद रखना, जितना टाइम पीरियड बढ़ेगा रिटर्न भी उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा। आप एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न कम आएगा, दो साल के लिए करेंगे तो थोड़ा ज़्यादा आएगा, चार साल के लिए करेंगे तो थोड़ा और ज़्यादा आएगा, और दस साल के लिए करेंगे तो उससे भी ज़्यादा आएगा। यानी पीरियड ऑफ टाइम जितना बढ़ेगा आपको रिटर्न्स उतने ज़्यादा मिलना शुरू होंगे। ये सारे रिटर्न्स कंपाउंडिंग होते हैं। कंपाउंडिंग एक टेक्निकल टर्म होता है। अगर रियल लाइफ में तुम इसको इन्वेस्ट करोगे तो इसको सीखना पड़ेगा। ये प्रैक्टिकल होता है, किताबों में इसको कहीं पर भी लिखा नहीं गया है। बस इसमें एक चीज़ आप इतना याद रखिए कि Capital Market में रिटर्न्स ज़्यादा आते हैं। जितना टाइम पीरियड बढ़ेगा उतने ज़्यादा रिटर्न्स आएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि Capital Market में कौन से पार्टिसिपेंट्स हिस्सा लेंगे, तो आइए जानते हैं कि वो कौन-कौन लोग होंगे। इसमें सबसे पहले आते हैं कंपनीज। कौन आते हैं? कंपनीज आते हैं। और दूसरे नंबर पर आते हैं कमर्शियल बैंक्स यानी तिजारती बैंक्स। और तीसरे नंबर पर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस मालियाती इदारे। और चौथे नंबर पर फॉरेन इन्वेस्टर्स जो बाहर के हैं। तो ये सब लोग इस मार्केट में हिस्सा लेते हैं यानी पार्टिसिपेट करते हैं।
जैसा कि आप जानते हैं कि फाइनेंशियल मार्केट्स को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। सबसे पहले मनी मार्केट और दूसरा था Capital Market. बिल्कुल उसी तरीके से Capital Market को भी दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, यानी कि इसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो इसमें सबसे पहले है प्राइमरी मार्केट। कौन सा मार्केट है? प्राइमरी मार्केट, जिसको हम इब्तिदाई बाज़ार भी कहते हैं। और दूसरा है सेकेंडरी बाज़ार। कौन सा बाज़ार? सेकेंडरी बाज़ार, जिसको हम सानवी बाज़ार भी कहते हैं। ये दोनों बाज़ार लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो सबसे पहले इसका एक पार्ट लेते हैं, प्राइमरी मार्केट। आज की इस क्लास प्राइमरी मार्केट पर ही होगी, क्योंकि प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट ये बहुत बड़े टॉपिक्स हैं, उनके लिए अलग से एक वीडियो बनानी पड़ेगी। तो आज की इस क्लास में हम प्राइमरी मार्केट के ऊपर फोकस करेंगे। प्राइमरी मार्केट को इब्तिदाई बाज़ार भी कहा जाता है। कंपनियां सिक्योरिटीज़ को जब पहली मर्तबा इशू करेंगी, कब? पहली मर्तबा, सबसे पहली मर्तबा इशू करेंगी, इस मार्केट में इशू करेंगी, जिसको हम प्राइमरी मार्केट कहते हैं। इसको न्यू इशू मार्केट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? New issue market. इस मार्केट में आपको सिर्फ बायर्स यानी ख़रीदार मिलेंगे। प्राइमरी मार्केट में सिक्योरिटीज़ को सेल नहीं किया जाएगा। प्राइमरी मार्केट में सिक्योरिटीज़ को सिर्फ ख़रीदा जा सकता है। इस मार्केट में कंपनीज अपने सिक्योरिटीज़ को इशू कर सकते हैं और उन सिक्योरिटीज़ की कीमत कितनी होगी ये मैनेजमेंट इंतज़ामिया डिसाइड करेगा। कौन डिसाइड करेगा? मैनेजमेंट इंतज़ामिया। और ये कहाँ पर पाई जाती हैं? प्राइमरी मार्केट का कोई फिक्स्ड लोकेशन नहीं होता है, इनका कोई जोग्राफियाई इलाका नहीं होता है। प्राइमरी मार्केट सारे के सारे ऑनलाइन काम करते हैं। आज के इस दौर में हर चीज़ ऑनलाइन हो चुकी है, हमारा एजुकेशन भी ऑनलाइन हो चुका है, अब ऑनलाइन ही फ्यूचर है। तो प्राइमरी मार्केट कहाँ काम करेंगी? कहाँ काम करेंगी? ऑनलाइन काम करेंगी।
समझ आ रहा है प्राइमरी मार्केट क्या होती है? कंपनियों के जो पहली मर्तबा सिक्योरिटीज़ इशू होंगे वो इसी मार्केट में इशू होंगे। आपको ये बात याद रखनी है कि पहली मर्तबा, फर्स्ट टाइम, इसीलिए इसको न्यू इशू मार्केट भी कहा जाता है। प्राइमरी मार्केट में कंपनियां इन्वेस्टर्स को शेयर्स बेचेंगी, जिससे उन कंपनियों को फंड यानी पैसा मिलेगा और जिन इन्वेस्टर्स ने इन कंपनियों में इन्वेस्ट किया है उनको हिस्सा मिलेगा, वो हिस्सेदार बनेंगे। प्राइमरी मार्केट में सीधे तौर पर कंपनियों और इन्वेस्टर्स के बीच में ट्रांजैक्शंस होंगे, यानी सौदे होंगे। प्राइमरी मार्केट में इन्वेस्टर्स का सारा पैसा सीधा कंपनीज के पास जाता है और इन्वेस्टर्स को कंपनी के शेयर्स मिल जाते हैं, जिससे वो उस कंपनी में हिस्सेदार बन जाएंगे। समझ में आ रहा है कि पैसे को कैसे इकट्ठा किया जा रहा है? अब सवाल ये पैदा होता है कि प्राइमरी मार्केट में कौन लोग इन्वेस्ट करेंगे? तो इसमें सबसे पहले आते हैं इंडिविजुअल्स, जैसे कि आप और हम। दूसरे नंबर पर है बैंक्स और तीसरे नंबर पर है म्यूचुअल फंड्स और चौथे नंबर पर हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस यानी मालियाती इदारे। ये तमाम लोग मेजर इन्वेस्टर्स होते हैं, इसका मतलब जिन्होंने सरमायाकारी की है। अब इसके बाद ये सवाल पैदा होता है कि इसमें कौन से सिक्योरिटीज़ हैं जो प्राइमरी मार्केट में इशू किए जाएंगे। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन से सिक्योरिटीज़ इस मार्केट में इशू होंगे। सबसे पहले आते हैं इक्विटी शेयर्स, जिनको हम मसावाती हिस्सस कहते हैं। सेकंड नंबर पर आते हैं प्रेफरेंस शेयर्स, जिनको हम तरजीही हिस्सस कहते हैं। थर्ड पोजीशन पे हैं तमस्कात डिबेंचर्स और फोर्थ पोजीशन पे हैं लोन और डिपॉजिट्स। तो कितने किस्म के सिक्योरिटीज़ इस प्राइमरी मार्केट में इशू किए जाएंगे? चार किस्म के। कौन से हैं वो? सबसे पहले है इक्विटी शेयर्स, मसावाती हिस्सस। सेकंड है प्रेफरेंस शेयर्स, जिनको उर्दू में तरजीही हिस्सस कहते हैं। और तीसरे नंबर पर है डिबेंचर्स, जिनको हम तमस्कात कहते हैं। और चौथे नंबर पर है लोन और डिपॉजिट्स। ये अलग-अलग टाइप्स के सिक्योरिटीज़ हैं जो प्राइमरी मार्केट में इशू किए जाएंगे।
समझ में आया? अब हमने कहा कि इशू किए जाएंगे, फिर से सवाल पैदा होगा कि ये कैसे इशू किए जाएंगे और इशू करने का तरीक़ा क्या होगा। तो उसके प्रोसेस और मेथड्स हैं इशू करने के। उन तरीक़ों को अपनाते हुए सिक्योरिटीज़ को इशू किया जा सकता है। तो सबसे पहला तरीक़ा है ऑफ़र थ्रू प्रॉस्पेक्टस, यानी पेशनामे के ज़रिए पेशकश। पेशनामे को कैफियतनामा या दावतनामा भी कहते हैं। ये एक पुराना मेथड है जो शुरुआत से चल रहा है। इसमें क्या होता है कि एक डॉक्यूमेंट तैयार किया जाता है जिसको पब्लिक में इशू किया जाएगा, कि पब्लिक को इनविटेशन देगा। इसका मतलब ये एक दावतनामा है। किसके लिए दावतनामा है? पब्लिक के लिए दावतनामा है कि आप आओ, कंपनी को देखो, कंपनी को जानो और कंपनी का नफ़ा देखो कि कंपनी कितना प्रॉफिट कमा रही है और आपको भी अच्छे डिविडेंड दे सकती है, तो आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करेंगे, मतलब सरमायाकारी करेंगे। प्रॉस्पेक्टस दावतनामा एक पेपर वर्क है, सब कुछ कागज़ पर होता है। आजकल इसका ज़माना नहीं है। आजकल पेपर वर्क कौन करता है? मगर आज के टाइम पे हर चीज़ ऑनलाइन हो गई है। तो प्रॉस्पेक्टस कहाँ इशू होगा? ऑनलाइन पर इशू होगा। और इसको कौन इशू करेंगे? कंपनियां इशू करेंगे। समझ में आया? तो चलते हैं अब दूसरे तरीक़े की तरफ। ऑफ़र फॉर सेल यानी फ़रोख्त के ज़रिए पेशकश। ये सिक्योरिटीज़ इशू करने का दूसरा तरीक़ा है। इसको आप मेथड या प्रोसेस भी कह सकते हैं। एक कंपनी डायरेक्टली सीधे तौर पर इसको सेल कर देती है, फ़रोख्त कर देती है। किसको सेल कर देती है? किसी इंडिविजुअल को या फिर किसी कंपनी को या फिर किसी ब्रोकर को। तो कंपनी क्या करती है? तो कंपनी अपने सारे शेयर्स किसी थर्ड पार्टी को सेल कर देती है, फ़रोख्त कर देती है। वो थर्ड पार्टी बाद में उन शेयर्स को पब्लिक में लेकर जाती है।
इससे क्या होता है कि बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ जो कंपनी को करनी थी, अब उन्हें करने की ज़रूरत नहीं है। अब वो थर्ड पर्टिकुलर पार्टी वो सब फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करेगी, क्योंकि कंपनी के पास से वो तमाम शेयर्स सेल आउट हो चुके हैं। कंपनी ने क्या किया? कंपनी ने उनको सेल कर दिया, फरोख्त कर दिया। किसको सेल कर दिया? थर्ड पार्टी को सेल कर दिया कि तुम पब्लिक में जैसे मर्जी चाहो उसे रीसेल कर दो। तो इस सारे तरीक़े को ऑफ़र फॉर सेल कहते हैं, यानी फ़रोख्त के ज़रिए पेशकश। क्लियर हुआ? कुछ समझ में आ रहा है? कोशिश कीजिए, समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट मेथड आता है प्राइवेट प्लेसमेंट्स। ये प्राइवेट प्लेसमेंट्स क्या होते हैं? इस केस में कंपनी पब्लिक के पास नहीं जाती, शेयर्स को इशू नहीं करेगी। तो फिर कंपनी क्या करेगी, क्या काम करेगी, कैसे शेयर्स को इशू करेगी, ये तमाम सवालात पैदा होंगे। तो जानते हैं कि ये सब कैसे होता है। असल में क्या होता है कि कंपनी के कुछ सेलेक्टेड क्लाइंट्स होते हैं, कुछ सेलेक्टेड कुछ सेलेक्टेड इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो ऑलरेडी कंपनी को कह चुके होते हैं कि जब भी आप कोई सिक्योरिटीज़ इशू करेंगे वो हमको सेल कीजिए, वो सिक्योरिटीज़ हमको इशू कीजिए। कौन कहेंगे? सेलेक्टेड सेलेक्टेड क्लाइंट्स या फिर सेलेक्टेड इंस्टीट्यूशंस, यानी कि जिनको कंपनी ने पहले से ही चुन लिया है, यानी कि ऑलरेडी वो इस कंपनी में सरमाया लगा चुके हैं, इन्वेस्ट कर चुके हैं। तो वो लोग कहते हैं कि आप जब भी कोई सिक्योरिटीज़ इशू करेंगे तो हमको कह देना, हम वो सिक्योरिटीज़ ले लेंगे, यानी ख़रीद लेंगे। तो ऐसी सूरत में कंपनी क्या करेगी? और किसी को कुछ बताना नहीं पड़ता है कि वो सिक्योरिटीज़ कुछ सेलेक्टेड लोगों को दे देगी। तो इस सारे प्रोसेस को क्या कहते हैं? इस सारे प्रोसेस को प्राइवेट प्लेसमेंट कहते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं इसके चौथे तरीक़े की तरफ, जिसको राइट इशू कहते हैं। क्या कहते हैं? Right issue.
जब कंपनी शेयर्स दे देती है अपने पुराने शेयर होल्डर्स को, यानी जब भी कंपनी कोई नई सिक्योरिटीज़ इशू करेंगी वो अपने पुराने शेयर होल्डर्स को दे देंगी। वो अपने पुराने शेयर होल्डर से पूछेंगी, क्या आपको और शेयर्स की ज़रूरत है? अगर है तो जिस प्रपोर्शन निस्बत से पुराने सिक्योरिटीज़ ख़रीदे गए हैं उसी प्रपोर्शन में नए सिक्योरिटीज़ भी उनको जारी कर दिए जाएंगे। इसको एक मिसाल के ज़रिए समझते हैं। फ़र्ज़ कीजिए कि कंपनी ने एक लाख के शेयर्स इशू किए जिसमें दस हज़ार रुपये मेरे पास हैं, यानी कि मेरे हिस्से में वन बाई टेंथ शेयर्स हो गए। ये पहले के शेयर्स हैं, यानी पुराने शेयर्स जो मैंने पहले ख़रीदे थे। अब मैं कंपनी का पुराना शेयर होल्डर हूँ, उनका पुराना हिस्सेदार हूँ, और अब कंपनी अपने नए शेयर्स इशू करना चाहती है और इस मर्तबा कंपनी अपने पाँच हज़ार शेयर्स इशू करना चाहती है। तो पाँच हज़ार का वन बाई टेन कितना होगा? कितना होगा वन बाई टेन? पाँच हज़ार का पाँच सौ रुपये होगा। पाँच हज़ार के वन बाई टेन पुराने प्रोपोर्शन के हिसाब से पाँच सौ होंगे। तो मेरे पास मज़ीद और पाँच सौ शेयर्स आ चुके हैं। अगर कंपनी अपने पुराने शेयर होल्डर्स को नए शेयर्स इशू करती है तो उसको राइट इशू कहते हैं, यानी उनको हक है कि वो इशू कर सकते हैं, उनको शेयर्स इशू करने का हक हासिल होता है, वो शेयर्स इशू कर सकते हैं। समझ में आया? कोशिश कीजिए, आ जाएगा। और इसका आखिरी मेथड है इलेक्ट्रॉनिक इनिशियल पब्लिक ऑफर, जिसको हम ई आई पी ओ एस कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक इनिशियल पब्लिक ऑफर। अब ये क्या है इलेक्ट्रॉनिक इनिशियल पब्लिक ऑफर? ये सवाल पैदा हो रहा होगा, घबराइए नहीं, ये बहुत आसान है। ये जो तमाम ऑफर्स हैं जो अभी हमने समझे हैं, ये सभी फिजिकल हो रहा था, मगर आज ज़माना किसका है? बोलिए, आज ज़माना किसका है? आज ज़माना ऑनलाइन का है। किसका है? ऑनलाइन का है। तो आजकल कंपनियां अपना सारा काम ऑनलाइन करती हैं। कैसे करती हैं? ऑनलाइन करती हैं।
तो जब भी कंपनी शेयर्स इशू करेगी या पब्लिक को दे रही है तो वो उसको ऑनलाइन तरीके से देगी, ऑनलाइन तरीके से उसको इशू करेगी। तो आजकल ऑनलाइन का ही ज़माना है और ये वक्त का भी तकाजा है और आज के ज़माने में यही चलता है। समझ में आया इलेक्ट्रॉनिक इनिशियल पब्लिक ऑफर क्या होता है? इसको हम सिंपल सीधे तरीके से अगर समझें तो इसका मतलब है ऑनलाइन शेयर्स को इशू करना, ऑनलाइन शेयर्स को जारी करना। तो इस क्लास में आपने क्या सीखा आज? Capital Market के बारे में सीखा कि वो एक मिडिल टर्म और लॉन्ग टर्म मालिया इकट्ठा करने का ज़रिया है, जिसको दो हिस्सों में, दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट है प्राइमरी मार्केट और दूसरा पार्ट है सेकेंडरी मार्केट। आज के इस वीडियो में सिर्फ प्राइमरी मार्केट को डिस्कस किया गया है। नेक्स्ट क्लास सेकेंडरी मार्केट की होगी, जो काफ़ी बड़ी होगी और बहुत इंटरेस्टिंग होगी। उस मार्केट के लिए एक अलग से वीडियो की ज़रूरत है। इस वीडियो में अगर उसको मिला दिया जाए तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए उस मार्केट के लिए एक अलग से वीडियो बनेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये क्लास समझ में आई होगी। इस लेक्चर को सुनिए, बार-बार सुनिए और अपनी तरफ से कुछ नोट्स तैयार करने की कोशिश कीजिए। आपको इस क्लास के नोट्स व्हाट्सअप कर दिए जाएंगे। आपको इंतहाई आसानी के साथ अभी जो एक्सप्लेन किया गया है वो समझ में आ जाएगा। तो अब हम हमारी क्लास को यहीं पर ख़त्म करते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.